Hello students, hopefully you all are doing well for your recent examination which is with the IBPS clerk. तो सबको ये चीज पता है कि हमारा वो क्लर्क के एग्जाम का वो प्रिलिमिनरी होने वाला है, जस्ट एक ही हफ्ते के आगे 18 तारीख से शुरू हो जाएगा। तो मुझे लग रहा है सारे के सारे बच्चे बहुत ही मेहनत कर रहे होंगे कि प्रिलिमिनरी कैसे क्लियर हो, उसके बाद मेंस पे जाके बैठे, उसके बाद मेंस को क्लियर करें। तो मैं आपको एक स्ट्रेटेजी बताने वाला हूं कि जिसके तहत आप प्रिलिमिनरी को आसान से क्लियर कर सकते हो। तो पहले कौन से कौन से सब्जेक्ट आते हैं हमारे प्रिलिमिनरी में, क्या क्या? एक आता है रीजनिंग, दूसरा होता है एप्टीट्यूड, तीसरा होता है इंग्लिश। रीजनिंग कितने मार्क का आता है? 35, एप्टीट्यूड 35 और इंग्लिश 30 मार्क का। सबको ये वाला टेंशन रहता है कि प्रीवियस ईयर का कट ऑफ क्या था। अब मैं आपको ये चीज बताने वाला हूं कि कट ऑफ को अपने दिमाग से निकालिए, क्योंकि वो तो वैरी करता रहता है और वो डिपेंड करता है किसके ऊपर, बच्चों के performance with respect to the question. कभी भी ये मत सोच के जाना कि अगले जो पिछले वाला साल था वहां पर हमारा कट ऑफ हमारे स्टेट में 77 आ गया 100 से, तो इस बार मुझे 77 से ज्यादा करना है। नहीं, आपको 77 से ज्यादा नहीं करना है, आपको अपना 100% देना है। ठीक है, आपको 80 मार्क का आता है तो 80 का कीजिए, आपको 70 का आता है तो 70 का भी कीजिए, लेकिन ये वाला कॉन्फिडेंस ध्यान रखना रहिए कि मेरा एक्यूरेसी भी सही है, मैं जो जो क्वेश्चन बना रहा हूं वो सब सही जा रहा है, और मेरा जो प्रैक्टिस, मेरा जो हार्ड वर्किंग, मेरा जो कंसेप्ट वो सब सही जगह पे लग रहा है। ठीक है, तो पहले हम मैं बताता हूं कि रीजनिंग को कैसे क्वालिफाई करते हैं। रीजनिंग का हमारा कितना क्वेश्चन आ रहा है? 35 क्वेश्चन आ रहा है, जिसमें से 25 number of question definitely puzzle से आएगा। कहां से आएगा? डेफिनेटली पजल से आएगा। तो आप बोलोगे सर पजल तो बहुत ही टफ आता है। नहीं, टफ नहीं आता है, वो पजल इजी लेवल का आता है, क्योंकि आप क्लर्क के एग्जाम देने जा रहे हो और वो भी प्रिलिमिनरी टाइप। पहले दिमाग से ये चीज निकालो कि पजल बहुत ही टफ है, मुझे पजल नहीं आता। नहीं, पजल बहुत ही इजी है, आप बस पजल की मोटिव को समझ लेना है। जो जो बच्चे प्रिपरेशन कर रहे हैं, जो जो न्यूली प्रिपरेशन कर रहे हैं, उन सबको ये चीज बताता हूं, आज से बस 10 दिन के बाद आपका एग्जाम है। बस ये सोच लो कि मेरा यहां से 10 दिन के बाद एग्जाम है। हर दिन अगर आप 5 पजल भी सॉल्व करते हो, किस तरह का? प्रिलिमिनरी तरह का, 5 पजल प्रिलिमिनरी के तरह का आप अगर सॉल्व करते हो ना, मैं आपको यकीन दिलाऊंगा आप जरूर मेंस पे जाके बैठोगे। अगर एप्टी और रीजनिंग इंग्लिश का सेक्शन को आपने क्लियर कर लिए तो। तो कैसे करना है पजल, तो मैं बताता हूं। आप अगर हमारे साथ जुड़े हुए हो तो हमारा तो क्लासेस चल रहे हैं, तो पजल आप तो कर रहे होगे, आपका रेस्पेक्टिव जो फैकल्टी है उनका मदद लीजिए, उनसे पूछिए कि सर मैं ये चीज को इतने देर में खत्म कर रहा हूं, जल्दी कैसे खत्म हो। या फिर हमारा एफटीडी चलता है, फ्री डिस्कशन एंड टेस्ट, उसका हिस्सा बनिए, क्वेश्चंस देखिए, क्वेश्चंस का लेवल को अपने आप को एनालिसिस कीजिए, अपना जो स्ट्रेंथ पॉइंट है उसमें काम कीजिए। और एक सबसे आसान तरीका आपको बताता हूं, हमारा एक पजल पीडिया बुक अवेलेबल है, बुक का नाम मैं बता देता हूं, पजल पीडिया, अमेजन में अवेलेबल है, इवन हमारे सेंटर में भी अवेलेबल है। प्राइस कुछ ज्यादा नहीं, 150 से 200 के बीच में आएगा प्राइस, 150 के 200 के बीच में आएगा। बहुत सारे प्रीलिम लेवल का क्वेश्चन है, उसके साथ उसका एक्सप्लेनेशंस भी है, आप उसको खरीद लीजिए। बस वो सारे के सारे क्वेश्चन 10 दिन में आपके सॉल्व हो जाएंगे। बस अपने हिसाब से एक चीज ये डालना, हर रोज आज से एग्जाम तक हर रोज मुझे मिनिमम 5 क्वेश्चन पजल सॉल्व करना है। अगर आप वो कर लेते हो ना प्रीलिमिनरी, तो आपका रीजनिंग में क्लियर होगा ही होगा, क्योंकि अगर 25 मार्क आपने पजल में ला लिए हो, उसके बाद जो 10 के 10 मार्क है ना, वो जो अदर चैप्टर्स में आता है वो तो आप आसानी से बना लोगे। ये मेरा कॉन्फिडेंस के आपके ऊपर। पजल में बस बीट मत हो जाना, ठीक है, पजल में कभी बीट ना होना, बाकी के सारे चीज आप अच्छे से करवा लोगे। क्लियर? ये गया रीजनिंग का। उसके बाद आता है एप्टीट्यूड। तो बच्चे बोलते हैं हम तो सर एप्टीट्यूड में वीक है, एक मिनट में एक क्वेश्चन, और वो भी दो बीस मिनट का सेक्शन, रीजनिंग का 20 मिनट, एप्टीट्यूड का 20 मिनट, रीजनिंग का 20 मिनट, चलिए सर हम बनवा देंगे। इजी लेवल का पजल आएगा हम बनवा देंगे, जो आखिर का 10 क्वेश्चन सिंगल लाइनर आएगा उसको बना देंगे। लेकिन हम एप्टीट्यूड कैसे बनाएं, वो तो लेंथी होता है, वो मैथ होता है, उसको हमें करना पड़ता है, उसके लिए रॉब सीट का डेफिनेटली जरूरत है, है। लेकिन अगर आप प्रैक्टिस करते रहो ना, आप 20 मिनट में भी, मैं आपको बोल रहा हूं, आप 35 तो 35 भी बना सकते हो। बहुत से बच्चे हैं वो 35 भी बनाते हैं, बहुत से बच्चे 30 बनाते हैं, लेकिन किसी का भी स्कोर 28 से नीचे नहीं आता, सबका 28 के ऊपर आना चाहिए। यानी कि रीजनिंग के आप इस तरह स्ट्रेटेजी बनाओ कि 35 अगर मैं ला लूं तो बहुत ही अच्छा, वरना मुझे 30 से ज्यादा मार्क लाना है। किससे ज्यादा? 30 से ज्यादा, ठीक है, वो जरूर आएगा, कोई दिक्कत नहीं, जरूर 30 से ज्यादा आएगा। जो स्ट्रेटेजी बताए उसी को आपको फॉलो करो। हर रोज आज से शुरू करके 5 पजल आपको करना है। 5 पजल अगर आप कर लेते हो, लेकिन प्रीलिमिनरी स्टैंडर्ड का, आप जरूर रीजनिंग में अच्छे मार्क लाओगे, डेफिनेटली मोर देन 30। एप्टीट्यूड पे क्या है, मोर देन 28 लाना आपको जरूर चाहिए, क्योंकि कट ऑफ ज्यादा जा रहा है, ये आपके दिमाग में नहीं। क्वेश्चन को हमेशा उसके वक्त के हिसाब से करना है। अगर कोई इजी वाला क्वेश्चन है, मिनिमम से मिनिमम टाइम में उसको सॉल्व करवा दो। कोई अगर लिंगरिंग वाला क्वेश्चन है उसको ज्यादा टाइम तो लगेगा, क्योंकि अगर उस क्वेश्चन को आपको 2 मिनट लग रहा है, हर एक बंदा को भी 2 मिनट लगेगा। ये मत सोच रहा कि ये वाला क्वेश्चन मैंने क्यों करूं, ये तो 2 मिनट लगेगा, मैं इसे नहीं करूं, दूसरे वाला करता हूं। नहीं, हमेशा प्रिलिमिनरी में ये सोच होना चाहिए, इजी को पहले करना चाहिए, लेकिन कभी भी स्किप नहीं करना चाहिए, क्योंकि 20 मिनट में जो जो क्वेश्चन आपके सामने आ रहे हैं उन सब का आंसर होना चाहिए। यानी कि मैं अगर 35 क्वेश्चन को विजुअलाइज कर लिया, उसमें ढूंढूं कि किसको करूं किसको ना करूं, कुछ वक्त मेरा जाया हो जाएगा। लेकिन अगर मेरा प्रैक्टिस कुछ इस तरह से हो कि नहीं, जो क्वेश्चन मेरे सामने आएगा मैं उसको इस तरह से प्रैक्टिस कर रहूंगा कि हाँ मैं ये क्वेश्चन को बना सकता हूं, एक मिनट के अंदर बना सकता हूं, तो डेफिनेटली आप ना 20 मिनट में 20 क्वेश्चन तो जरूर बनेंगे। अगर जो जो क्वेश्चन बहुत ही इजी आता है वो क्वेश्चन आपको कुछ लीडिंग टाइम देंगे, और वही लीडिंग टाइम आपको 28 से 30 तक का क्वेश्चन जरूर रीच वर्क करवाएगा। कहां पर? एप्टीट्यूड में। तो कौन से क्वेश्चन क्वेश्चन को चूज करें? पहले आप इनइक्वालिटी को चूज कीजिए, दूसरा आप जो हमारा सिंप्लीफिकेशन आता है सिंप्लीफिकेशन को चूज कीजिए, तीसरा मिसिंग नंबर या फिर आपका रॉन्ग नंबर उसको चूज कीजिए, उसके बाद आपका डीआई आएगा, वो सिंपल सा डीआई होगा, बहुत ही सिंपल सा डीआई, जिसका कैलकुलेशन ही आता है आप उसको कर सकते हो, और उसके बाद कोई सिंगल लाइनर क्वेश्चन आएगा। हमेशा ये चीज याद रखो किसमें आप स्ट्रांग हो। मैं इनइक्वालिटी में स्ट्रांग हूं, पहले इनइक्वालिटी करवा लूंगा। मैं मिसिंग नंबर में स्ट्रांग हूं, पहले मैं मिसिंग नंबर डालूंगा। मैं सिंगल लाइनर में स्ट्रांग हूं, मैं पहले सिंगल लाइनर करूंगा। मैं डीआई में स्ट्रांग हूं, पहले डीआई करूंगा। ये आपके ऊपर पूरे के पूरे है कैसे प्रैक्टिस करें। तो ये सारे चीज अगर आप हमारे साथ जुड़े हुए हो तो आपके जो भी फैकल्टी है उनके जाके पूछिए, उनसे जाके आप मदद लीजिए कि सर मैं यहां पर बीट हो रहा हूं, ये वाला क्वेश्चन मुझे आ नहीं रहा, तो आपको खुशी खुशी समझा देंगे। आसानी से आप प्रीलिमिनरी में एप्टीट्यूड को भी क्लियर कर सकते हो। उसके बाद आता है हमारा इंग्लिश। इंग्लिश में कितने क्वेश्चन आते हैं? 30 क्वेश्चन। टाइम भी बस वो 20 मिनट दी जाती है। अब इंग्लिश का स्ट्रेटेजी मैं आपको ये बता रहा हूं, आप अगर जितने क्वेश्चन प्रैक्टिस करते रहोगे, इंग्लिश में क्या क्या आता है, एक आता है आपका रीडिंग कंप्रहेंशन, दूसरा आता है आपका फिलर्स, तीसरा आता है आपका error detecting, then synonym antonym. उसके बाद से कोई अगर आपका आ जाए कि नहीं इसमें रॉन्ग निकालो, या फिर ये सेंटेंस करेक्ट है या फिर गलत है, या फिर पारा जंबल्स, बस इतना ही आता है ना। हमेशा याद रखना जो चीज आप प्रैक्टिस किए हो उसके ऊपर ही फोकस करो। जैसे कि फिलर, मैंने बहुत से फिलर किए हुए हैं, अगर फिलर के 10 क्वेश्चन आ रहे हैं मैं 10 के 10 बनवा दूंगा। या फिर ये वाला कॉन्फिडेंस होना चाहिए 10 में तो 8 में ना जरूर सही आ जाएंगे, यानी कि आपका मार्क कितना आ रहा है। अगर दो भी गलत हो रहे हैं तो अभी भी आपका मार्क 7.5 आ रहा है। लेकिन हमेशा ये चीज के ऊपर अपना कॉन्फिडेंस बिल्टअप रखना कि जो चीज मैं हाथ लगाऊं वो सही होना चाहिए, गलत तो बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। उसके बाद स्पॉटिंग ऑफ एरर को डालो। उसके बाद रीडिंग कॉम्प्रहेंशन है, वहां पर जो जो क्वेश्चन आसानी से बन सकता है उसको आसानी से करवा लो, क्योंकि 20 मिनट में आपको एक पैसेज पढ़ना होगा, उसके अंदर वही क्वेश्चन करना होगा, और एक ही तो पैसेज नहीं आएगा ना, पैसेज के अलावा और भी क्वेश्चन है, सबको सॉल्व करना है। और ये मैं आपको बताता हूं कि इंग्लिश में आपका अगर सेफ स्कोर आप चाहते हो 20 में से अगर आप 18 भी स्कोर कर लेते हो, 18, 30 से 18, 18 आउट ऑफ 30, देन आप एक सेफ गार्डेड रीजन में हो। तो आप बोलोगे कि सर 18, वहां पर 28 किसमें, एप्टी में, इंग्लिश में और रीजनिंग में 30, क्या मेरा प्रीलिमिनरी क्वालिफाई हो जाएगा? मैं बोलता हूं हां आपका क्वालिफाई हो जाएगा। कैसे देखिए, रीजनिंग में 30 मिनिमम बोल रहा हूं, मिनिमम रीजनिंग में 30, एप्टी में 28, बना कितना 58, उसके बाद अपना इंग्लिश में कितना 18, तो यहां पर कितना बोलता है आपका 76, 76 बनता है या फिर नहीं। बहुत से जितने भी स्टेट है किसी का कट ऑफ पिछले साल अगर हम देखें कोई एक दो का 77 या फिर 78 है, बाकी का सब उसके नीचे। ये तो मैंने आपको मिनिमम बताया। आप अगर कौन सी सब्जेक्ट में स्ट्रांग हो, कोई अगर रीजनिंग में स्ट्रांग है तो वो 35 बना लेगा, कोई अगर एप्टी में स्ट्रांग है वो 28 के जगह पे 33 बना लेगा, कोई अगर इंग्लिश में स्ट्रांग है वो 18 के जगह 23 बनवा लेगा। तो आप जरूर प्रीलिमिनरी एग्जाम को क्वालिफाई कर जाओगे। हमारा बेस्ट विशेष है कि जितने भी बच्चे जो बहुत ज्यादा मेहनत कर रहे हो, सही दिशा में मेहनत कर रहे हो, जॉब करने के लिए इंटेंट होकर मेहनत कर रहे हो, लूज होप नहीं करना है। ये मत सोचो कि मैं अब नहीं कर सका, दो तीन से नहीं हो रहा है, तीन दिन से कोशिश कर रहा हूं नहीं हो रहा है, एक हफ्ते से कोशिश कर रहा हूं, कुछ नहीं। आपको हम हमारे तरफ से गाइडेंस प्रोवाइड किया जाएगा। हमारे वो ऑनलाइन टेस्ट एक्टिवेट हो चुके हैं, आप ऑनलाइन टेस्ट को परचेज कर सकते हो। ऑनलाइन टेस्ट हर दिन में आपको एक एक टेस्ट आप दोगे, उस हिसाब से आपको एनालिसिस मिलेगा। घर बैठ के आप सारे चीज कर सकते हो। हमारे जो भी सर हैं उनसे पूछ सकते हो कि सर मेरा यहां पर दिक्कत है, मैं कैसे आगे बढ़ूं, जरूर आपको मदद मिलेगा। और ये जो दस दिन है, दस दिन को आप बीस दिन के हिसाब से मेहनत करना, आपको उसका फल जरूर तीस दिन वाला मिलेगा। यानी कि आप मेंस में बैठने के लिए जरूर एलिजिबल हो जाओगे। अगर मेंस में आते हैं तो मेंस के जो स्ट्रेटेजी हम उस समय डिस्कस करेंगे। अभी बस फोकस करना अपना reasoning, aptitude, English, but basically puzzles need to be qualified more in less time in aptitude, need to be maintain accuracy in English to do not be get any type of negative mark on any type of the sequence. Whichever the question you going to be attempt, make sure you are going to be make it correct. Not a single negative mark should be there on your attempt paper. Okay, so thank you all and wish you all the best for the upcoming exam, and hopefully you all are doing well and you will definitely get a chance to sit on the main, and finally you will should must be a achiever of any of the banking jobs which will be provided in the future. Thank you.